हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम फिजिक्स का चैप्टर नंबर एट विद्युत चुंबकीय तरंगे डिस्कस करेंगे। ये जो चैप्टर है इसका वेटेज चार नंबर है ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में, तो अच्छा खासा वेटेज है इसका। तो डिस्कस करते हैं हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, विद्युत चुंबकीय तरंगे। पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है चूज द करेक्ट ऑप्शन, सही विकल्प चुनकर लिखिए। विद्युत चुंबकीय तरंगे कब उत्पन्न होती है? Electromagnetic waves are generated in. अब ऑप्शन दिए हैं त्वरित आवेश से, क्विक चार्ज से, स्थिर आवेश से, स्टेशनरी चार्ज से, एक समान वेग से गतिमान आवेश से, charge moving with uniform velocity और करंट ड्राइवर फॉर्म से, धारावाही चालक से। तो आप जानते हैं कि ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है ये तब जनरेट होती है जब हमारा जो चार्ज है वो एक्सेलरेट होता है, त्वरित होता है। तो ये आईएमपी क्वेश्चन है, आता है, बहुत बार आया हुआ है। तो त्वरित आवेश विद्युत चुंबकीय तरंगे उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, विद्युत चुंबकीय किरणें या तरंगे नहीं है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज आर नॉट, कौन सी इसमें से नहीं है? तो विद्युत चुंबकीय तरंगों में एक्सरे आता है, परावैज्ञानिक वे भी आता है, बीटा रे नहीं आता, दृश्य प्रकाश भी आता है। तो यहाँ पर बीटा रे जो है वो विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगों के अस्तित्व का प्रायोगिक पुष्टि सर्वप्रथम किसने की? तो एक्सपेरिमेंटली किसने कंफर्म किया कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो है वो होती है, उनका एग्जिस्टेंस होता है? तो इसके लिए हर्ट्ज नाम के एक साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंट किया था। तो यहाँ आंसर हर्ट्ज होगा। हर्ट्ज जो है उसने प्रायोगिक रूप से सत्यापन किया है विद्युत चुंबकीय तरंगों का। ये मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है, आता रहता है और हमारी एग्जाम में आएगा 2023 में। निर्वात में, वैक्यूम में जो विद्युत चुंबकीय तरंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो है उनकी वेलोसिटी कितनी होती है? तो वेलोसिटी जो है उसका फार्मूला होता है c is equal to one by root of mu naught epsilon naught. तो याद रखेंगे ये c is equal to one by under root mu naught epsilon naught. तो बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन फिफ्थ है, ओजोन मंडल किसको अवशोषित करता है? द ओजोन लेयर एब्जॉर्ब, तो किसको एब्जॉर्ब करता है? तो आप जानते हैं कि ये जो है यूवी रेडिएशन होते हैं, अल्ट्रावायलेट पराबैंगनी विकिरण जो होते हैं उसको ओजोन मंडल क्या कर लेता है, अवशोषित कर लेता है। ये हार्मफुल होता है हमारे लिए, ह्यूमन बीइंग के लिए, <clears throat> मानव के लिए हार्मफुल होता है। तो पराबैंगनी विकिरण जो है उसको यूवी रेडिएशन क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है।
क्वेश्चन सिक्स है, यदि विद्युत चुंबकीय तरंग में विद्युत वेक्टर एक्स दिशा में, चुंबकीय वेक्टर वाई दिशा में, तो उनका संचरण किस दिशा में होगा? तो यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है वो विद्युत वेक्टर और चुंबकीय वेक्टर, मैग्नेटिक और हमारा इलेक्ट्रिक वेक्टर दोनों के परपेंडिकुलर होती है। तो अगर एक एक्स डायरेक्शन में, एक वाई डायरेक्शन में, तो जो हमारी वेव होगी वो किस डायरेक्शन में मूव करेगी? जेड डायरेक्शन में। तो जेड दिशा में मूवमेंट होगा उसका। तीनों परपेंडिकुलर होते हैं। नेक्स्ट है, तरंग सदिश को व्यक्त किया जाता है। तो ये आपको याद रखना है, wave vector is expressed by k is equal to two pi by lambda, k is equal to two pi by lambda के थ्रू वेव वेक्टर को एक्सप्लेन किया जाता है। विद्युत चुंबकीय तरंग में विद्युत क्षेत्र ई और चुंबकीय क्षेत्र बी में क्या रिलेशन है? The relation between B magnetic field and E electric field. तो इसको कुछ इस टाइप से हम बात कर सकते हैं कि क्यू वी बी जो है वो इक्वल होता है क्यू इंटू ई के। यहाँ से क्यू से क्यू कैंसिल हो जाता है और V is equal to आता है E by B. V के प्लेस पर अगर वैक्यूम की बात करें तो वैक्यूम के लिए we can write C is equal to E by B. यहाँ पर कहीं हमको दिखेगा C is equal to E by B, अगर नहीं दिख रहा है तो ये B इधर आ गया और C इधर आ गया, तो A answer B is equal to E by C होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये जो हमने लास्ट क्वेश्चन पढ़ा ये इंपॉर्टेंट है, इस पर टिक कर लेना। मैं एक बार फिर बता दूं, ये क्वेश्चन हमारा इंपॉर्टेंट है, C is equal to E by B. चलिए फिल इन द ब्लैंक्स की बात करते हैं। पहला फिल इन द ब्लैंक्स लेते हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगे होती है, electromagnetic waves are transverse wave. ये ट्रांसवर्स वेव होती है, ट्रांसवर्स अनुप्रस्थ तरंगे होती है। कौन सी तरंगे होती है? अनुप्रस्थ। तो याद रखेंगे विद्युत चुंबकीय तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होती है। ये एक मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है जो आपको फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में आएगा। ट्रांसवर्स वेव होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय तरंगों में एक दूसरे के लंबवत तलों में डैश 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 तथा डैश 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 के ज्या वक्री दोलन होते हैं। In electromagnetic wave in plane perpendicular to each other dash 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 and dash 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 there are sinusoidal oscillation of. तो आपको यहाँ बताना है कि किसके परपेंडिकुलर दोलन से, मतलब एसएचएम से यहाँ पर वेव जनरेट होती है। तो दो फील्ड होते हैं कि electric field and magnetic field. तो यहाँ पर वही पूछ रहा है आपको, विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र, इन दोनों के दोलनों के कारण विद्युत क्षेत्र चुंबकीय क्षेत्र दोनों के दोलनों के कारण क्या होता है, विद्युत चुंबकीय तरंगे उत्पन्न होती है।
Electric field and magnetic field, दोनों के कारण क्या जनरेट होती है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। दृश्य प्रकाश का रंग उसकी किस पर निर्भर करता है? कौन सी क्वांटिटी पर निर्भर करता है? मोस्ट, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है ये। The colour of visible light depends on its, तो कलर डिपेंड करता है, हमको लगता है कि 4000 एंगस्ट्राम से 8000 एंगस्ट्राम, 4000 टू 8000 एंगस्ट्राम वेवलेंथ होती है विजिबल लाइट की, और ये किस पर डिपेंड करता है? वेवलेंथ पर, ऐसा लगता है हमको, पर ये बात गलत है। वेवलेंथ पर कलर डिपेंड नहीं करता, डिपेंड करता है फ्रीक्वेंसी पर, आवृत्ति पर। तो याद रखेंगे ये पॉइंट कि जो दृश्य प्रकाश है उसका कलर किस पर डिपेंड करता है? फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति पर निर्भर करता है। मोस्ट आईएमपी पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है, एग्जाम में गलत होने के चांस है, याद रखेंगे। रोगों के कीटाणुओं को मारने में कौन सी रे यूज होती है? Ray are use to kill the germs of disease, UV ray use होती है, यूवी रे, पराबैंगनी विकिरण जो है उनका प्रयोग किया जाता है कीटाणुओं को मारने में। ये भी क्वेश्चन बार-बार रिपीट हुआ है, आया हुआ है, इंपॉर्टेंट है। दृश्य प्रकाश की तरंग दैर्ध्य परास, अभी मैंने बताई थी, दृश्य प्रकाश जो है उसकी तरंग दैर्ध्य परास, रेंज ऑफ विजिबल लाइट, तो वेवलेंथ रेंज जो होती है वो 4000 एंगस्ट्राम टू 8000 एंगस्ट्राम होती है। इसका एक्चुअल वैल्यू कुछ इस टाइप से होती है, 3800 एंगस्ट्राम टू 7600 एंगस्ट्राम। ये एक्चुअल वैल्यू है, पर हम नॉर्मल याद करने के लिए ये यूज कर लेते हैं 4000 एंगस्ट्राम टू एट, 8000 एंगस्ट्राम। इसको हम 400 नैनोमीटर टू 800 नैनोमीटर भी राइट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक आवृत्ति की जो विद्युत चुंबकीय तरंगे वो कौन सी है? तो सबसे अधिक आवृत्ति की तरंगे आपसे पूछा है, ठीक है, तो इसका आंसर होता है गामा रे। गामा रे जो है उनकी आवृत्ति सबसे ज्यादा होती है, गामा रे, याद रखेंगे।
वे तरंगे जिनकी आवृत्ति मेगा हर्ट्ज की कोटि की होती है, तो मेगा हर्ट्ज का ऑर्डर जिनका होता है वो होता है रेडियो तरंगे। कौन सी तरंगे होगी? रेडियो तरंगे। नेक्स्ट है, एक शब्द में उत्तर दीजिए। क्या विस्थापन धारा चालन धारा की तुल्य की तरह चुंबकीय क्षेत्र का स्रोत है? मतलब विस्थापन धारा के द्वारा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो सकता है। Is displacement current a source of a magnetic field like conduction current? मतलब अगर हम एक कंडक्टर में करंट फ्लो करते हैं तो उसके थ्रू जैसे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, वैसे डिस्प्लेसमेंट करंट के थ्रू क्या मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है? तो इसका आंसर यस, हाँ है आंसर, हाँ उत्पन्न होता है। विस्थापन धारा किसके कारण उत्पन्न होती है? तो विस्थापन धारा कब उत्पन्न होगी? देखिए, विस्थापन समय के साथ अगर परिवर्ती विद्युत क्षेत्र है, मतलब हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये इलेक्ट्रिक फील्ड चेंजेबल है। अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड चेंजेबल है तो इस टाइप से जो हमारा डिस्प्लेसमेंट करंट है वो जनरेट होगा। तो चेंजेबल इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण हमारा डिस्प्लेसमेंट करंट जनरेट होता है। अगर विद्युत क्षेत्र परिवर्ती है, विद्युत क्षेत्र कैसा है? परिवर्ती, तो याद रखेंगे परिवर्ती विद्युत क्षेत्र के कारण विस्थापन धारा उत्पन्न होती है। विद्युत चुंबकीय तरंगों की प्रकृति बताइए। तो थोड़ी देर पहले हमने बात की थी कि अनुप्रस्थ तरंगे होती है, ट्रांसवर्स वेव होती है, ट्रांसवर्स, तो ट्रांसवर्स वेव होती है, अनुप्रस्थ तरंगे होती है। इनकी डिस्कवरी किसने की है? तो मैक्सवेल नाम का एक साइंटिस्ट था, मैक्सवेल। तो मैक्सवेल ने क्या किया है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की डिस्कवरी की है, याद रखेंगे मैक्सवेल। निर्वात में विद्युत चुंबकीय तरंगों के वेलोसिटी का फार्मूला क्या होता है? तो c is equal to velocity होती है, c is equal to under root mu naught epsilon naught. ये फार्मूला भी बहुत बार आया है। What is the formula for the velocity of electromagnetic wave in the vacuum? तो c is equal to one by root of mu naught epsilon naught. कोहरे में स्थित वस्तुओं को देखने के लिए किन तरंगों का उपयोग किया जाता है? Which wave are used to see the object located in the fog? तो फॉग जो है उसमें हमको अल्ट्रावायलेट रे, सॉरी अल्ट्रावायलेट भूल गया, दो टाइप की राइड होती है, एक होती है इंफ्रारेड, तो इंफ्रारेड रे का यूज किया जाता है, इंफ्रारेड।
याद रखेंगे तो इंफ्रारेड जो रे होती है उनका यूज किसके लिए किया जाता है? हिंदी में कहा जाएगा अवरक्त किरणों का। तो अवरक्त तरंगों का प्रयोग कोहरे में देखने के लिए किया जाता है इंफ्रारेड। दृश्य तरंगों की तरंगदैर्ध्य प्रकाश लिखिए तो विजिबल रे अभी हमने लिखा था 400 नैनोमीटर टू 800 नैनोमीटर है ना, या 4000 एंगस्ट्रॉम टू 8000 एंगस्ट्रॉम। दूरसंचार के लिए किन तरंगों का प्रयोग किया जाता है? तो आपको पता है कि टेलीकम्युनिकेशन के लिए हम किन का यूज करते हैं? रेडियो वेव का यूज करते हैं, रेडियो तरंगों का यूज करते हैं। रेडियो तरंगें प्रयोग की जाएगी दूरसंचार के लिए। सूक्ष्म तरंगों का तरंगदैर्ध्य प्रकाश, सॉरी तरंगदैर्ध्य परास लिखिए। तो वन नैनोमीटर टू 300 नैनोमीटर ये इनकी रेंज होती है माइक्रोवेव की। एक नैनोमीटर से 300 नैनोमीटर की रेंज में होता है माइक्रोवेव। समय परिवर्तनी विद्युत क्षेत्र के कारण उत्पन्न विद्युत धारा को क्या कहेंगे? What is the electric current generated due to time varying electric field called? इसको हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट करंट। डिस्प्लेसमेंट करंट हिंदी में हम बोलेंगे विस्थापन धारा। तो विस्थापन धारा परिवर्ती, ये लिखा है समय परिवर्तनी विद्युत क्षेत्र, समय परिवर्तनी विद्युत क्षेत्र, समय के साथ अगर electric field generate, electric field जो है वो चेंज हो रहा है तो जो करंट जनरेट होता है उसको क्या कहा जाता है? डिस्प्लेसमेंट करंट, विस्थापन धारा कहा जाता है। विद्युत चुंबकीय तरंगों के आविष्कारक कौन थे? तो अभी बताया था मैंने, मैक्सवेल जो एक साइंटिस्ट थे उन्होंने इनकी डिस्कवरी की थी, तो मैक्सवेल आएगा इसका राइट आंसर, याद रखेंगे, आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, क्या विद्युत चुंबकीय तरंगे विद्युत क्षेत्र या चुंबकीय क्षेत्र से विक्षेपित होती है? तो ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है ये ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड और ना ही मैग्नेटिक फील्ड दोनों से डिफ्लेक्टेड नहीं होती है। तो यहां पर आंसर होगा नो, दोनों से डिफ्लेक्शन नहीं होगा। विद्युत चुंबकीय वर्णक्रम में उपस्थित तरंगों की आवृत्ति के बढ़ते क्रम में लिखिए। तो जिसकी आवृत्ति ज्यादा है उसको लास्ट में लिखना है और जिसकी आवृत्ति कम है उसको पहले लिखना है। हमारे पास एक रेडियो वेव है तो रेडियो वेव लिख देंगे, रेडियो तरंग। रेडियो तरंग के बाद जो है वो आएगी माइक्रो तरंग, माइक्रो तरंग के बाद आएगी अवरक्त तरंग, इंफ्रारेड लाइट। इसके बाद आती है विजिबल लाइट, दृश्य। इसके बाद आती है यूवी रे, पराबैंगनी किरणें। इसके बाद आती है एक्स रे और सबसे लास्ट में आती है गामा रे। सबसे कम तरंग दैर्घ्य गामा रे की होती है, लेकिन आवृत्ति की बात कर रहे हैं तो आवृत्ति सबसे अधिक गामा रे की होती है और इसी कारण गामा रे में आवृत्ति ज़्यादा होने से एनर्जी ज़्यादा होती है और उसका यूज़ किया जाता है कैंसर के ट्रीटमेंट में गामा रे का। तो रेडियो वेव आएगा, रेडियो के बाद क्या आएगा? माइक्रो आएगा, माइक्रो के बाद इंफ्रारेड आईआर, इसके बाद विजिबल आएगा, देन यूवी आएगा, देन एक्सरे और लास्ट में गामा रे। तो ये ऑर्डर है फ्रीक्वेंसी का इंक्रीजिंग ऑर्डर में। अगर आपको वेवलेंथ का ऑर्डर पूछे, जो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, तो इसको जस्ट रिवर्स कर देंगे, gamma, X, UV, visible, IR, micro and radio, यही पूछा है इसमें। तो आपको बढ़ते हुए तरंग दैर्घ्य के क्रम में लिखना है। तो तरंग दैर्घ्य के बढ़ते क्रम में, मतलब जिसकी तरंग दैर्घ्य सबसे कम होगी वो पहले आएगी। तो सबसे पहले कौन आएगा? गामा आएगा। फिर कौन आएगा? गामा के पहले एक्सरे आया था, फिर यूवी आएगा, फिर विजिबल आएगा, फिर इंफ्रारेड आएगा, फिर माइक्रो आएगा और लास्ट में रेडियो आ जाएगा। तो इसको हम बोलते हैं विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। और ये किसके बेस पर है? ये वेवलेंथ के बेस पर है, इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ वेवलेंथ। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। नेक्स्ट हमारा जो लास्ट क्वेश्चन है वो है मैच द कॉलम, सही जोड़ी जमाई है। पहला है विद्युत चुंबकीय तरंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। अब यहाँ से हमको बेस्ट सिलेक्ट करना है, विद्युत चुंबकीय तरंगे। तो इसकी डिस्कवरी की है मैक्सवेल ने। किसने डिस्कवरी की है? मैक्सवेल ने। तो चलिए देखते हैं, मैक्सवेल फर्स्ट हो जाएगा, मैक्सवेल ने डिस्कवरी की है। सेकंड है अवरक्त विकिरण, इंफ्रारेड रेडिएशन। तो इंफ्रारेड का यूज अंधेरे कमरे में फोटोग्राफी में होता है, नाइट फोटोग्राफी में यूज होती है। थर्ड है यूवी रे, यूवी रे कीटाणुओं को नष्ट करने में, डिस्ट्रॉय जर्म्स। फोर्थ है माइक्रोवेव। माइक्रोवेव का यहाँ कहाँ यूज किया जाता है? तो ये चंद्रमा की दूरी, डिस्टेंस ऑफ मून फाइंड करने में किया जाता है। रेडियो तरंगे, दृश्य किरणों की कोटि।
तो दो बचा है रेडियो तरंगे। रेडियो तरंगे जो है ये कोटि की बात की है, दस की घात माइनस छः, दृश्य प्रकाश किरणों की तरंगदैर्घ्य की बात की है। तो रेडियो वेव जो है वो दो लीटर परिपथ आ जाएगा और इसका यहाँ सामने ही लिखा है ten to the power minus six metre होगा वेवलेंथ इनकी। तरंग दैर्घ्य की कोटि लिखा है तो ये दस की घात माइनस छः मीटर होगा। तो पहला है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जिसकी डिस्कवरी मैक्सवेल ने की है। दूसरा है अवरक्त किरणें, इंफ्रारेड जो है वो नाइट फोटोग्राफी में यूज़ की जाती है, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आया हुआ है। थर्ड पराबैंगनी विकिरण, ये जर्म्स के डिस्ट्रक्शन में यूज़ किए जाते हैं। फोर्थ है माइक्रोवेव, ये डिस्टेंस के लिए यूज़ की जाती है। फिफ्थ है रेडियो वेव, ये ऑसिलेटर सर्किट में यूज़ की जाती है। और order of wavelength of visible light is ten to the power minus six metre की रेंज का होता है। तो आज का हमारा ये जो छोटा सा पोर्शन है ये कैसा लगा आपको बेटा, इसको ध्यान से पढ़िए, इसमें से आपके फोर मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे पक्का है। और आप अपने दोस्तों तक इसको शेयर करिए और आप हमारे चैनल को जिन लोगों ने भी नए हैं और अगर आपको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, ताकि आगे आने वाले दिनों में हम केमिस्ट्री के जो फिफ्टी क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट फिफ्टी क्वेश्चन का एक दो से तीन वीडियो लेकर आएंगे, तो वो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच पाए, पहली बार में ही आपके पास पहुंच जाए और आप उसको अच्छे से देख लें और केमिस्ट्री और फिजिक्स में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला पाए। Thank you.